So engineers, आज का वीडियो आप लोगे लिए बहुत ज़्यादा important होने वाला है, खास कर उनके लिए जो construction industry में अपना career grow करना चाहते हैं और साथी में designing में भी अपना career grow करना चाहते है as a civil engineer क्योंकि आज मैं लेकर आँ, आप लोगे लिए ऐसे softwares जो 2021 में बहुत ज़्यादा important है और एक civil engineer को आने ही चाहिए तो स्वागत करता हूँ मैं आप सभी का हमारी YouTube channel civil guru जी में, मैं corporate trainer फदलु रह्मान जैसे मैंने आप लोगे को बता है कि आज को जो हमारा topic है वो software के उपर है जो एक civil engineer को आने ही चाहिए सबसे पहले हम बात करेंगे बहुत ज़्यादे important software की जो है हमारा AutoCAD AutoCAD एक drafting software है जो civil engineers और architect सभी use करते हैं और हमारी ये 2021 की list में इसलिए है क्योंकि इसका इस्तिमाल बहुत ज़्यादा जरूरी है एक architect और एक civil engineer दोनों इसका इस्तिमाल करते हैं और ये कब से है मतलग अगर मैं बात करूँ इसके foundation की जब ये released हुआ तो इसका released year की अगर हम बात करते हैं 1982 में 1982 December में जो है ये released हुआ और तब से लेके अब तक कि इसका इस्तिमाल बढ़ता जा रहा है और आगे भी इसका इस्तिमाल किया जाएगा तो ये एक ऐसा software है जो आप लोगों को आना ही चाहिए इसके बाद हम बात करते हैं एक software की जो है Revit Revit जो है ये 3D के लिए use किया जाता है AutoCAD में भी 3D का काम होता है लेकिन जब इसके result की बात करें तो Revit का result बहुत जादा अच्छा आता है तो Revit भी आप लोगों को आना चाहिए उसके बाद हम और एक 3D के बात करेंगे जो है 3DX Max 3DX Max भी 3D modeling के लिए use किया जाता है उसी तरीके से Google SketchUp भी तो ये सारे software 3D के लिए use किये जाता है और ये सारे आपको आना ही चाहिए क्योंकि as a designing engineer अगर आपको अपना career grow करना है तो ये सारे software आना चाहिए 2D के लिए AutoCAD best है 3D के लिए जो मैंने आप लोगों को ये बताया Revit, 3DS Max, Google SketchUp ये सारे आना चाहिए लेकिन अब हम बात करते है rendering की तो कभी ना कभी अगर आप लोगोंने 3D modeling कियो होगी तो उसका result जब देखा होगा तो जब हम लोग rendering करते है software की तो उसमें काफी जदा समय लग जाता है time लग जाता है और उसका result उतना अच्छा नहीं आपाता तो इसके लिए Lumion है Lumion एक rendering software है जिसका इस्तिमाल होता है simple और fast architectural visualization के लिए visualization के लिए एक बहुत अच्छा software है ये civil engineers और architecture के पास ये होता ही है तो इसके बाद हम बात करेंगे वीरे की वीरे भी एक plugging software है जो एक third party software है जो architecture visualization को काफी जादा अच्छा कर देता है इसके बाद हम बात करते हैं Enscape की Enscape भी हमने जैसी बात की visualization के लिए उसी के बाद virtual reality के लिए भी बहुत जादा अच्छा होता है और एक virtual reality आप लोगों के सामने बिलकुल लाके रख देता है बस एक click में ये भी एक बहुत अच्छा रेंडिंग software है इससे भी आप लोग जो है बहुत अच्छा result निकाल सकते हैं इसके बाद हम एक software की बात करने वाले है जो आज की industry में बहुत ज़्यादा important है वो है beam technology beam technology मतलब building information modeling का ये foundation है जो की digital transformation के लिए बहुत ज़्यादा काम कर रहा है अगर मैं बात करो architectures की, engineers की और contractors की मतलब के AEC जो होता है हमारा industry उसकी AEC industry मतलब अगर आप लोगों confused हो रहा हूँगा तो मैं आप लोगों को बता दू AEC industry मतलब के architectural engineering और construction जो contractors होता है हमारे उन सबकी एक industry है जो हमारी उसके बारे में हम बात हो रही है इसको इसने पुरा transform कर दिया है beam technology ने इसे पुरा transform कर दिया है हम लोग modeling की बात करें तो ये तीनों के बराबर ही काम में आती है तो ये एक बहुत अच्छी है अगर आप इसे सीख लेते हैं तो आपका career बहुत ज़ादा grow हो सकता है तो ये एक बहुत अच्छा software भी है अब हम बात करते है structural softwares की structural software भी बहुत ज़ादा important as a civil engineer अब ही लगबग हमने जितने भी softwares की बात की वो सारे के सारे एक architectural softwares थे लेकिन अब हम बात करते है structural softwares की जिसमें आता है हमारा ETAB ETAB एक बहुत ज़रूरी software है जिससे हम लोग structural modeling करते है structural analysis करते है और इससे safely multi-stories building को design कर सकते है हम लोग इसके बाद हम बात करेंगे SAP 2000 की वो भी हम लोग इसी तरीके से इसका इस्तिमाल करते है modeling के लिए उसी के बाद structure analysis के लिए इसके बाद हम stat pro की बात करें तो इसमें भी हम लोग जो है वो designing कर सकते है structure analysis कर सकते है तो यह बहुत अच्छे software यह आप लोगों के as a civil engineer आने ही चाहिए अब हम बात करते है एक last software की जो है हमारा MX road MX road आप लोगों को आना चाहिए अगर आपको highway construction में आगे बढ़ना है तो highway construction में इसका बहुत जादा हैमियत है क्योंकि इसमें जो designing part है highway में वो MX road में ही होता है तो यह सारे software आप लोगों के लिए और ऐसे ही technical videos में आप लोगों के लिए और लाता रहूँगा तब तक के लिए thank you and goodbye